Hello friends, welcome to EduACS, your education mentor. Friends, आज के सेशन में देखेंगे NEET UG के अंदर लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर क्या नया हुआ, जिससे ये सेशन EduACS ने प्लान किया है जिससे कि आपको डेली की रिपोर्टिंग मिलते रहे। काउंसलिंग के टाइम भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है कि हम सारे स्टेट्स को एक जगह पे कवर नहीं कर पाते हैं, तो EduACS की ये कोशिश रही है कि ये सेशन जो स्टार्ट किया है last twenty four hours update का, इसमें जो भी नई एडिशन हुआ है काउंसलिंग का, बेसिकली आपको सभी पता है कि क्या कट ऑफ है, क्या कॉलेजेस है, उसको देखते हुए हम सारा कंक्लूजन लेके चलेंगे, हमसे कोई चीज़ मिस नहीं हो रही है। तो लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स के बीच में देखते हैं तो कोई खास नया अपडेट नहीं है। एक बेसिक सा अपडेट है कि जो फेज़ टू हमारा थर्टीन को फिनिश होने वाला था, उसमें एक दिन एडिशन का और दे दिया गया है और अब फोर्टीन तक लास्ट डेट है। इसमें कहीं पे कुछ बच्चों को कुछ थोड़ा बेसिक सा कन्फ्यूजन आ रहा है कि क्या हमको दोबारा से सबमिट करना है। इसको जब दोबारा से एक्सटेंड किया गया था, थर्टीन तक किया गया था, तो उसमें ये था कि जिसको एडिट करना है वो वही बच्चे एडिट कर सकते थे जो नए बच्चे ने ऐड हुए हैं। लेकिन जो लोग ऑलरेडी सबमिट कर चुके हैं, आपका कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी सब चीज़ फील्ड हो गया है तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अगर किसी का भी कोई करेक्शन है और आप पहले भी सबमिट कर चुके हैं, कोई भी करेक्शन की रिक्वायरमेंट है, आपको अपना फ़ोन नंबर चेंज करना है या ईमेल आईडी चेंज करनी है और आप पहले सबमिट कर चुके हैं, उसके बाद भी आप दोबारा से इंटर करके लॉगिन करके करेक्शन करके रीसबमिट कर सकते हो। लेकिन अगर आपका फॉर्म पूरी तरह से ओके है, कोई मिस्टेक नहीं है, तो ऑल is good. यहाँ पे फिर किसी भी टाइप का करेक्शन की रिक्वायरमेंट हमको नहीं बन रही है। बेसिक से करेक्शन है, जेंडर में हम चेंज कर सकते हैं, नेशनैलिटी आप चेंज कर सकते हो, इंडियन हो, फॉरनर हो, N R I, email address बहुत इंपॉर्टेंट है, चेंज कर सकते हैं। कैटेगरी का एक चीज़ इंपॉर्टेंट ध्यान दे के रखिएगा, ऑल इंडिया कोटा वाली डिटेल्स हैं यहाँ पे जो आप हम यहाँ पे एन टी ए में फिल कर रहे हैं, स्टेट की सेपरेट डिटेल्स रहती हैं। तो अगर आपने कोई कैटेगरी लगा के रखी हो, O B C, E W S, N C, कुछ भी आपने लगा के रखा है, एस सी एस टी, तो इसका वेटेज तभी मिलेगा जब आपके जो सर्टिफिकेट्स बने हैं वो सेंट्रल लेवल के हों। स्टेट वाले सर्टिफिकेट सेंट्रल में अप्रूव नहीं होते हैं। तो इन केस सपोज कर लिया आपका ओ बी सी का सर्टिफिकेट है और वो स्टेट लेवल का है, सेंट्रल लेवल का नहीं है, तो यहाँ पे एप्लीकेबल नहीं हुआ, तो बेटर है कि आप जनरल से ही काउंसलिंग कर लो। ये चीज़ को हम ध्यान दे सकते हैं कैटेगरी में। उसके बाद फील्ड ऑफ सेकेंड फेज़, यानी कि सेकेंड फेज़ में जो एडिशनल डिटेल्स ली गई थी इलेवेंथ की मार्क्स वार्क्स, वहाँ पे भी अगर कोई करेक्शन की रिक्वायरमेंट है तो कर सकते हैं। तो फाइनल फोर्टीन लास्ट डेट है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि एन टी ए ने दोबारा से ईमेल एड्रेस और फ़ोन नंबर में करेक्शन करा रहा है। फोर्टीन तक ये करेक्शन होंगे, तो इससे ये भी समझ सकते हैं कि ऑन फिफ्टीन, जैसे एन टी ए ने अपनी प्रीवियस नोटिस में बताया है कि वो ईमेल आईडी के ऊपर बच्चों के ओ एम आर शीट और आंसर की भेज देगा, जिससे कि आप अपने फाइनल स्कोर देख सकते हो। और मैक्स टू मैक्स बीस तारीख से पहले पहले आप लोग अपने स्कोर कार्ड भी डाउनलोड कर लोगे। तो ये लेटेस्ट अपडेट है। काउंसलिंग अभी कहीं की स्टार्ट नहीं हुई है, नोटिफिकेशन स्टार्ट नहीं हुई है। कुछ स्टेट ने अपनी फीसेस को रिफ्लेक्ट कर दिया है कि वो दो हज़ार फीस में क्या फीसेस लेके आ रहे हैं। काफ़ी लोग जो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि क्या एन एम सी इस साल से लगेगा, कुछ फीस में रिलैक्सेशन होगा, तो अभी तक का जो काउंसलिंग पैटर्न स्टार्ट हुआ है, because N M C का जो एग्जीक्यूशन होना था दोनों डिपार्टमेंट में होना था, अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट के अंदर, तो पोस्ट ग्रेजुएट की एक तरह से थोड़ी सी काउंसलिंग स्टार्ट भी हो गई है, तो कहीं पे ये एक्ट देखने को नहीं मिला है। इससे ये चीज़ समझा जा सकता है कि एन एम सी का फीस वाला पोर्शन जो है इस साल से एप्लीकेबल नहीं हो रहा है। इस साल ऑलमोस्ट उसी पैटर्न पे फीसेस रहेंगी जो पिछले साल तक फीसेस थी। हाँ, कुछ स्टेट अपनी फीसेस चेंज कर सकते हैं, जैसे ऑलरेडी कुछ लोगों ने चेंजेस किए हैं, जैसे बिहार ने चेंजेस किए हैं, तो एक नॉर्मल इंक्रीमेंट देखने को मिल सकता है आपको कि पाँच परसेंट, दस परसेंट, बारह परसेंट फीसेस बढ़ सकती हैं। एन एम सी का कोई एडिशनल यहाँ पे बेनिफिट देखने को नहीं मिलेगा। ई एस I C का भी कल लास्ट फिनिश हो गया था, जिसको करेक्शन करने थे ई एस I C में I P certificates में जो करेक्शन रिक्वायरमेंट है उसकी भी लास्ट डेट अब फिल हो गई है। तो फाइनली आपका बीस तारीख के आसपास स्कोर कार्ड आ जाएगा, उसके बाद आपकी उसी पैटर्न से काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी। होपफुली बीस तारीख से पच्चीस तारीख के बीच में काफ़ी स्टेट की एप्लीकेशन भी निकल आएंगे जो आपको एप्लीकेशन स्टार्ट में करने होंगे। तो ये था लेटेस्ट अपडेट फ्रेंड्स, इस चीज़ को देखते हैं। और आप सभी बच्चों को जो हमारा होम स्टेट है, जो जहाँ पे हमारी डोमिसाइल है, वहाँ का आप रजिस्ट्रेशन करके चलो, स्पेशली गवर्नमेंट के लिए, साथ में ऑल इंडिया का रजिस्ट्रेशन करना है। कन्फ्यूज़न ना हो उस टाइम की बहुत सारे फॉर्म आ गए एक साथ, अब कौन सा फिल करना है कौन सा नहीं फिल करना है। तो एम सी सी का तो फिल करना ही है गवर्नमेंट कॉलेज के लिए, प्लस अपने स्टेट का तो करना ही है। उसके बाद आप अपने स्कोर पे अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से चेक करोगे कि जो आपका स्कोर है four hundred, three hundred, six hundred, उस पर क्या हमारे स्टेट पे फॉर्म सीट मिल रही है कि नहीं। अगर नहीं मिल रही है तब जिस स्टेट के लिए आपने टारगेट किया है उस पर्टिकुलर स्टेट में जाके आप रजिस्ट्रेशन करेंगे और ऑनलाइन एक्टिविटी के थ्रू काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करके आगे फर्दर अलॉटमेंट लेंगे, फिर ज्वाइनिंग का प्रोसेस करेंगे फ्रेंड्स। तो ये कुछ बेसिक सी डिटेल्स थी। बिहार की फीसेस कल के सेशन में हमने कवर किया था कि कटिहार मेडिकल कॉलेज की फीसेस अब थोड़ी सी इंक्रीज हो गई है। लास्ट ईयर तिरेपन लाख का पैकेज था, अब इकसठ का पैकेज हो गया है। नया मेडिकल कॉलेज जो छत्तीसगढ़ के अंदर आया है वो भी ओपन फॉर ऑल है, उसके अंदर भी सब बच्चे जाके काउंसलिंग करा सकते हैं। काफ़ी लो बजट रहने वाला है उसका, पैंतालीस लाख के आसपास का बजट रहने वाला है। सो ये थे लेटेस्ट अपडेट फ्रेंड्स। कल के सेशन में और कवर करेंगे कि कल तक क्या चेंजेस आए हैं, और अगर आप लोग का कुछ रिक्वायरमेंट है कि आपको कुछ काउंसलिंग के बारे में असिस्टेंस चाहिए या कुछ पर्टिकुलर किसी काउंसलिंग के बारे में जानना चाहते हैं तो आप अपने कमेंट्स डाल दीजिए, जिससे कि कल के आने वाले सेशन में उस चीज़ को टॉपिक को ऐड करें, जिससे कि आपको भी उस चीज़ की नॉलेज मिले और आपकी काउंसलिंग और स्मूथ वे से हो सके। Friends thank you so much. कल के सेशन में फिर मुलाकात करते हैं नीट की लेटेस्ट अपडेट के साथ। Friends thank you so much for watching.